राम राम सा, स्वास्तिक palmistry चैनल का माई थारो बहुत घणो स्वागत है। आज को अपनो जो विषय है Surya parvat par trishul चिन्ह। तो देखो स्क्रीन पर थाने कुछ त्रिशूल की फॉर्मेशन दिखेंगी, ये अलग अलग प्रकार से थाना हाथा में मिलेंगी। कौन सो त्रिशूल को चिन्ह पूर्ण रूप से शुभ प्रभावी समुद्र शास्त्र के अंतर्गत मान्यो जा है, उसके बारे में भी आप चर्चा करांगा। अन्य ये जो त्रिशूल साइन थान दिख रहे हैं उनका प्रभाव ने भी जानांगा। तो देखो सबसे पहले यो अपनी हथेली में Surya parvat. अब Surya parvat पर जब भी अपनी सूर्य रेखा का, तो देखो सूर्य रेखा छोटी या बड़ी हो सके है। अठे आप इस चीज ने समझा, मान लो यह भी सूर्य रेखा है और यह भी सूर्य रेखा। अब इस सूर्य रेखा के आधा भाग की अगर बात करा तो कुछ ई प्रकार से अगर फॉर्मेशन बने और इसकी जो शाखा ही वे भी ई के बराबर, जो सूर्य रेखा को अंतिम छोर है के बराबर है। छोटी सूर्य रेखा है तो इसकी शाखा छोटी होनी चाहिए, कुछ ई प्रकार से फॉर्मेशन बननी चाहिए। अगर ई चिन्ह ई के फॉर्मूला के अंतर्गत देखा तो नंबर एक पहिया थाने दिख जाएगी। अठे आपा बोल सका हाँ कि सबसे शुभ त्रिशूल को चिन्ह अपनी हथेली में यो मान्यो जाओ। अब मान लो अइया को त्रिशूल को चिन्ह बन रहे है थारे Surya parvat पर कुछ ई प्रकार से, तो ई त्रिशूल चिन्ह सबसे शुभ मान्यो जाओ। अठे ते देखोगा सूर्य की जो पॉजिटिव एनर्जी हुआ है इस जातक के अंदर भरपूर देखी जाएगी। सूर्य का जो शुभ कारक हुआ है वे जातक के अंदर मिलेगा। अब सूर्य ग्रह जो हुआ है अपन तरक्की दिलावा है, अपन सक्सेस दिलावा है, गवर्नमेंट लाभ करवा है, अपने सम्मान को कारक ग्रह हुआ है, अपनी आत्मा को अंतर पॉजिटिविटी को ग्रह मान्यो जा है। तो सबने लेकर अपने जीवन में पॉजिटिविटी मिलेगी। और विशेषकर अगर रिश्ता नाता ने समझा तो अपना वैवाहिक जीवन भी अठे से देखो जा, अपने पिता से संबंध भी अठे से देखा जाए तो वन में भी मधुरता थाने मिलेगी। दूसरो थे देखोगा कि अगर ट्राइडेंट साइन सनमाउंट पर बन रहे है तो ई व्यक्ति के जीवन में निरंतर प्रोग्रेस मिलेगी, मान सम्मान ही न मिलेगो।
अठे तक कि यो जातक जो भी बात कहेगो वह सत्य होगी। यानी कोई पाम रीडर की हथेली पर भी अगर यो सिंबल बन रहा है तो उनकी भविष्यवाणी सत्य होगी। अठे आपने कुछ चीज़ ज़रूर चेक करनी चाहिए, जहाँ कि जो सिंबल बन रहा है उनकी जो बनावट किसी का है, उस सिंबल की जो जी रेखा द्वारा जी फॉर्मेशन द्वारा ये सिंबल बन रहा है वो दिखने में किसो का स्पष्ट है या नहीं है, या ग्रह क्षेत्र की स्थिति किसी का, अन सबने देख आप एक प्रभाव ने जान सका। अगर विकसित सूर्य क्षेत्र है, पॉजिटिव स्पष्ट और रेखा से इस सिंबल को पूर्ण निर्माण हो रहा है तो यो जातक ने अत्यधिक भाग्यशाली भी बनाओ और अत्यधिक तरक्की भी कराओ। अब इसकी जो विशेषता हुआ वह आप समझ लिया। तो देखो, अगर त्रिशूल चिन्ह Surya parvat पर बन गो, नो डाउट यो व्यक्ति ज्ञानी होगा, अच्छो नॉलेज रखेगो, आत्मिक ज्ञान ही जातक को बढ़ेड़ो मिलेगो, एक्टिव होगा, एक काम में प्रोफिशिएंसी थाने दिखेगी, कॉन्फिडेंस को बढ़ेड़ो थाने मिलेगो, जिका चलते इन्हें इकी वर्किंग फील्ड में निरंतर सफलता मिलेगी। अच्छा कर्म करनी जातक मिलेगो, आचरण ही को पवित्र मिलेगो, दूसरा की भलाई करतो थाने यो जातक मिलेगो। सूर्य की पॉजिटिविटी, सूर्य का गुण इस जातक के मुख पर देखा जाएगा, यानी मस्तक ही को लालिमा युक्त मिलेगो और वैवाहिक जीवन सुखमय जातक को देखो जागो। सक्सेस है, नेम फेम है, सम्मान है, इस जातक का जीवन में अत्यंत ही बढ़ेड़ो मिलेगो। अब देखो, जब ई फॉर्मेशन में धीरे धीरे ये रेखा जो शाखा बने है सूर्य रेखा की, अनमें छोटी बड़ी ये आकार में बनती थाने दिखे। तो देखो, यो अगर फॉर्मेशन को फॉर्मूलो अठे बन जा, तो अठे हृदय रेखा पे अगर ई प्रकार से यो बन रहा है या अपनी आठ लाइन है और यो फॉर्मूलो अगर यहाँ बन रहा है तो देखो काफ़ी सारा पाम रीडर ने चोखो बतावा, लेकिन यो चोखो साइन कुन मान्यो जा, यो संघर्ष के लिए देखे जागो, यो वैवाहिक जीवन में संघर्ष के लिए देखे जागो। और स्टार्टिंग का जो समय रहेगा जातक को पैंतीस से छत्तीस वर्ष, वो भी संघर्ष में देखे जागो, उसके बाद यो प्रोग्रेस करेगो। अब मान लो अगर यो फॉर्मूलो लाग रहा है, अठे या रेखा है और या रेखा है, इन्हें शुभ मान्यो जागो। त्रिशूल से कम प्रभाव देगो लेकिन चोखो देगो, तरक्की न बताओगो, निरंतर तरक्की ई जातक की होवेगी। इको कर्म क्षेत्र कुछ भी हो सके है, गवर्नमेंट लाभ में भी यो जा सके है, यो प्राइवेट सेक्टर में खुद का बिजनेस भी कर सके, लेकिन सफल यो होगो, इन्हें तरक्की जरूर मिलेगी। देखनो आपन है रेखा कितनी चोखी है थैली में, उका अकॉर्डिंग इकी सक्सेस देखी जाएगी, लेकिन निरंतर सफलता को चिन्ह यो भी मान्यो जागो। अब देखो या फॉर्मेशन बन रही है तो जद भी त्रिशूल चिन्ह पे ये रेखा छोटे बड़े रूप में बनेगी, मान लो या रेखा छोटी बन गई या रेखा बड़ी बन गई, एक शाखा छोटी है एक शाखा बड़ी है। सूर्य एनर्जी ने ग्रहण यो जातक भी करेगो, इका जीवन में भी देखी जाएगी। अब आपने समझनो है कि त्रिशूल का जो प्रभाव मिलेगो भी मैं तो यो सिंबल अठे कमी करेगो, पुण पॉजिटिव फल तो यो त्रिशूल चिन्ह कुन दे, लेकिन फिर भी जो तरक्की है यो जातक भी करेगो। अब ये जो शाखा निकले हैं उनको जो टाइमिंग हुआ है, मान लो अठे से या शाखा निकले तो ये टाइमिंग है, अठे से या शाखा निकले को भी टाइमिंग है। आपने यो चेक करना है जब यह शाखा निकली तो उस समय अपने जीवन में के पॉजिटिविटी हुई, आपा के यहाँ को काम धंधो शुरू करियो, कोई सी जॉब में लग गया या कोई सो प्रमोशन वगैरह आपा ने मिलियो, तो जठे या शाखा चलेगी जितनी अच्छी लेंथ में चलेगी प्रॉपर, या अगर सूर्य रेखा तक पहुंच रही है, जहाँ थे पहली फॉर्मेशन में देखियो ई वाली में कि सूर्य रेखा का अंतिम छोर तक सूर्य रेखा का आधे भाग से दो शाखा निकल कर बराबर सूर्य रेखा के अंतिम छोर तक चलें तो लास्ट मोमेंट तक, यानी जठे से आपा अपनी वर्किंग फील्ड को अंत देखा हाँ बठे तक ई जातक ने निरंतर आर्थिक लाभ, सक्सेस, मान सम्मान हर एक चीज मिलती रहेगी प्रॉपर। लेकिन जब ये छोटी बड़ी शाखा निकलेंगी और ई एक्टिवेशन पर आपा कुछ कर्यो हाँ या आपा ने कोई लाभ मिलियो है, प्रमोशन मिलियो है, तो छोटी शाखा पर देखियो जागो कम है, बड़ी शाखा पर देखियो जागो ज़्यादा है, निरंतर है। सूर्य रेखा के अंतिम छोर पर निरंतर है, लास्ट मोमेंट तक है। इस प्रकार से आप इन्हें समझ सका। अब देखो इसकी डायरेक्शन अगर चेंज हो रही है, मान लो ये डायरेक्शन में यो घूम रहा है, अब यो बुध की तरफ भी घूम सके है कुछ ई प्रकार से, तो बुध ग्रह का गुण ही जातक में मिलेगा। अब बुध ग्रह का गुण हुआ है जातक के अंदर व्यापार वाणिज्य की अच्छी सोच देनो, डिप्लोमेटिक बनानो, चतुरता आनो, तो ये सब ई जातक में फिर आएगा। और अठे अपन मुख्य बात समझनी है कि जय ही यो आडो तिरछो बनेगो, दूसरे क्षेत्र का गुण तो ग्रहण करेगो, लेकिन जो स्वयं का गुण हुआ सूर्य का, बण में कमी जरूर आवेगी, वो पॉजिटिविटी में जरूर कमी देखी जाएगी। अब मान लो कि डायरेक्शन थे कुछ इस प्रकार से थाने दिखा है शनि की तरफ, तो शनि का गुणा में तो अठे वृद्धि हो जाएगी, लेकिन सूर्य का गुणा में कमी देखी जाएगी। लेकिन सिंबल तरक्की को है तो आपने यह समझना है कि यो तरक्की जरूर करवाओगे, लेकिन जो पॉजिटिविटी सूर्य क्षेत्र पर बिल्कुल स्ट्रेट रेखा से बना है यो सीधो, उमें जितनी मिलेगी इतनी पॉजिटिविटी अन्य कोई फॉर्मेशन में, चाहे डायरेक्शन नीचे हो चाहे डायरेक्शन दाएं बाएं हो, को नहीं मिलेगी। अब शनि की साइड है तो शनि का गुणा ने भी ग्रहण करेगो, सूर्य का गुण भी के अंदर रहेगा, लेकिन पूर्ण पॉजिटिव फल जब यो फिंगर की साइड बना है, इसकी डायरेक्शन जो रहे फिंगर की तरफ हुआ वो स्थिति में ही यो देवे।
तो ई प्रकार से आप इस सिंबल ने समझ सका। अब अठे अपन एक और बात समझनी चाहिए, जब भी ट्रेडेंट साइन बने इसकी जो शाखा निकले, ये शाखा ये शाखा अगर काली हो रही है, मान लो सूर्य रेखा चौखी है, एक कलर की थान दिख रही है, लेकिन यह शाखा काली हो रही है, यह शाखा भी काली हो रही है और दिखना में यो थाने चोखो सिंबल दिख रहा है, लेकिन थे देखोगा काम धंधो चाल रहा है, लेकिन जो सक्सेस मिलनी चाहिए ही, जो प्रोग्रेस होनी चाहिए ही, उनमें कमी देखी जाएगी। तो ये प्रकार से आप समझ सका। मान लो सूर्य रेखा ही काली पड़ रही है और ये सिंबल बन रहा है, तो इसका प्रभाव में कमी देखी जाएगी, शुभता में कमी देखी जाएगी, सक्सेस की जो रफ्तार होगी उनमें कमी देखी जाएगी। तो ई प्रकार से आपा Surya parvat पर trishul चिन्ह समझ सका। और कई बार एनालिसिस के दौरान पाम रीडर या रेखा अठे है और दूसरी रेखा अठे है, इन्हें भी ट्रेडेंट साइन बता देवा है। और काफ़ी बड़ा बड़ा चैनल जी पे लाखों में सब्सक्राइबर, लेकिन यो ट्रेडेंट साइन कुनी है, या सिर्फ एक फॉर्मेशन बनी है तरक्की की, जो अलग-अलग समय में जातक का जीवन में तरक्की ने बताओगी। अगर आधा एम एम भी दोनों शाखा अलग होकर चले हैं तो यो ट्रेडेंट साइन कुन मान्यो जा। सेम स्थान से बाई फोक होकर दो रेखा चलेंगी सूर्य रेखा के साइड से, तो ही यो ट्रेडेंट साइन मान्यो जागो। और वही स्थिति में पूर्ण फल देगो जब इस सिंबल की जो फॉर्मेशन बनेगी इको कलर एक होवेगो, सारी शाखा समान होवेंगी और एक कलर की होवेंगी, जहाँ की थाने स्क्रीन पर दिख रहा है। और सूर्य स्थिति भी अठे महत्वपूर्ण हुआ है, बिना भी चेक करनी चाहिए। सूर्य अपनी हथेली में दबेड़ो कमजोर नहीं होना चाहिए। है कमजोर, है डिस्टर्ब, गिरती रेखा है, तिल को निशान है, कुछ भी बैड मार्क है, तो भी इसकी शुभता में कमी न बताओगो।
सूर्य चोखो है, ऊपर या फॉर्मेशन बन रही है, पूर्ण पॉजिटिव फल Surya parvat par trishul चिन्ह देवगो। तो यह थी जानकारी Surya parvat par trishul चिन्ह से संबंधित। राम राम सा।